Hi friends, welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगी सफला एकादशी की पूजा विधि। अगर आप मेरे चैनल में नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, हम वीडियो शुरू करते हैं। तो हमने चौकी पे पीले कलर का आसन लगाया है और गणेश भगवान को विराजमान किया है और लड्डू गोपाल जी को। अगर आपके पास विष्णु भगवान की फ़ोटो है तो विष्णु भगवान की फ़ोटो को भी आप चौकी पे लगाएं। और अगर आपके पास अगर विष्णु भगवान की फ़ोटो नहीं है तो आप कृष्ण भगवान की भी फ़ोटो लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लड्डू गोपाल जी की पूजा कर रही हूँ। तो हम सबसे पहले दीपक प्रज्वलित करेंगे गणेश भगवान और लड्डू गोपाल जी के नाम से। हम तिल के तेल का दीपक हमने लगाया है और हल्दी कुमकुम का तिलक लगाया दीपक में और हम फूल अर्पित करेंगे दीपक में। दीपक की पूजा होने के बाद हम गणेश भगवान की पूजा शुरू करते हैं। तो हमने गणेश भगवान और लड्डू गोपाल जी को स्नान पहले से करा लिया है। तो हम चंदन लगाएंगे हम गणेश भगवान को, फिर हल्दी का टीका करेंगे, फिर हम वो रोली का तिलक करेंगे गणेश भगवान को, फिर हम इत्र चढ़ाएंगे, उसके वस्त्र रूप मोली हम पहनाएंगे गणेश भगवान को और हम फूल चढ़ाएंगे और थोड़े से हम गणेश भगवान को चावल अर्पित करेंगे। इसके बाद हम लड्डू गोपाल जी को चंदन का तिलक करेंगे। उसके बाद हम कुमकुम का तिलक करेंगे और हम इनको चावल नहीं चढ़ाएंगे, आज एकादशी है तो हम तिल का तिलक करेंगे और इत्र लगाएंगे और हम वस्त्र रूप मोली चढ़ाएंगे और हम फूल अर्पित करेंगे। और मैंने यहाँ गुलाब भी लिया है तो गुलाब भी हम अपने लड्डू गोपाल जी को चढ़ाएंगे और थोड़े से गुलाब हम गणेश भगवान को चढ़ाएंगे। और हमने पंचमेवा और मिश्री का भोग लिया है तो हम सबसे पहले गणेश भगवान भगवान के सामने रखेंगे और जल रखेंगे। और मैंने फल में मैंने अमरूद लिया है, आप कोई भी ऋतु फल ले सकते हैं। फिर हम लड्डू गोपाल जी को भी मिश्री और पंचमेवे का भोग लगाएंगे। आप माखन का भी भोग लगा सकते हैं। और जल में हम तुलसी दल ज़रूर डालेंगे लड्डू गोपाल जी के। और हम फल भी यहाँ रख देते हैं। उसके बाद हम श्रद्धा अनुसार दक्षिणा चढ़ाएंगे गणेश भगवान को। फिर लड्डू गोपाल जी को जो भी आपकी यशा शक्ति है आप दक्षिणा ज़रूर चढ़ाएं पूजा में। उसके बाद हम गणेश भगवान को धूप दिखाएंगे। फिर लड्डू गोपाल जी को भी हम धूप दिखाएंगे।
फिर हाथों में हम थोड़े से तिल लेंगे और फूल लेंगे और हम सफला एकादशी की कथा करेंगे, कथा पढ़ेंगे। और कथा का जो वीडियो है वो भी मैंने अपने चैनल में डाल रखा है। फिर हम फूल गणेश वो कृष्ण भगवान के सामने ही अर्पित कर देंगे कथा सुनने के बाद। उसके बाद हमने देसी घी का दीपक लिया है, तो हम सबसे पहले गणेश भगवान की आरती करेंगे घंटी बजाते बजाते। उसके बाद हम लड्डू गोपाल जी की आरती करेंगे। आरती हो गई है। अब आरती में हम तीन बारी जल से आचमनी करेंगे। फिर हम गणेश भगवान को आरती देंगे। फिर हम लड्डू गोपाल जी को भी आरती देंगे। अब भोग में भी हम तीन बारी जल से आचमनी करेंगे। हम भोग लगाएंगे भगवान को। अब गणेश भगवान को गुड़ नारियल का भी भोग लगा सकते हैं, कोई से भी ऋतु फल का भी भोग लगा सकते हैं। फिर जल का भी भोग लगाएंगे। अब हम लड्डू गोपाल जी को भोग लगाएंगे। आप लड्डू गोपाल जी को माखन का भी भोग लगा सकते हैं, माखन मिश्री का। और तुलसी दल हम ज़रूर डालेंगे, तो हमने लड्डू गोपाल जी के जल में तुलसी दल डाला है। और आप 108 तुलसी की पत्तियां भी अर्पित कर सकते हैं कृष्ण भगवान को आज के दिन। आप तुलसी में ज़रूर दीपक लगाएं, इस दिन दीपदान का बहुत ही बड़ा महत्व होता है। फिर हम हाथों में फूल लेंगे और प्रार्थना करेंगे भगवान से। प्रार्थना में किसी प्रकार के हम हमसे पूजा में जाने अनजाने में किसी प्रकार की कोई गलती हुई तो क्षमा करना। फूल हम गणेश भगवान को चढ़ा देंगे और थोड़े से फूल हम कृष्ण भगवान को चढ़ा देंगे और हाथ जोड़ लेंगे हम गणेश भगवान के। क्षमा प्रार्थना करने के बाद फिर हम लड्डू गोपाल जी के भी हाँ हाथ जोड़ेंगे और चौकी पे मत्था टेकेंगे। फिर हम तुलसी में भी दीपक जलाएंगे आज के दिन। फ्रेंड्स, अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मेरा वीडियो देखने के लिए thank you. मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।